हाईलो फ्रेंड बेलकम बेक टु माई चैनल सुपर फाइब पावर जी हाँ दोस्तों बढ़ते हुए क्रोना के परकोप और लगातार हो रहे हैं खिलारियों के पोजेटिव के करण बी सी सी आई ने आई पिल दुहजार एक केंसिल कर दिया है उसे फिलाल पॉस्पॉंट कर लेकिन सभी क्रिकेट प्रेमियों और खिलारियों के लिए एक बहुत ही बड़ी फुसकवरी बी सी सी आई की ओर से निकल कर आ रही है मैं बता दू कि बी सी सी आई ने अभी फिलाल ट्वीट करके जानकारी दिया है कि नए कारिकरम के तहत आई पिल खिलाया जा सकता है तो इसके बारे मदी आप पूरा जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं तो अंत तक हमारे इस वीडियो में बने रहें और चैनल पर पहली बारा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दिए ताकि हम लोग बहुत जल्दी 1K सब्सक्राइबर कंप्लीट कर सकें और इस से बढ़कर एक स चैनल पर वीडियो किर्केर समन्दित आने वाली है तो अभी तक जो जो हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज भाई सब्सक्राइब कर दोए ताकि वन के सब्सक्राइब हम लोग हीट कर जाएं दोस्तों मैं बता दू कि पहले के के आठ टीम के दो खिलारी को क्रोना पोजेटिव हुए फिर चैन्नाई टीम के स्टाफ मेंबर क्रोना पोजेटिव फिर हैदराबाद के टीम के क्रोना पोजेटिव के बढ़ते हुए मामले के रफ्तार ने बीसी स्याई का सिर्दर्द बढ़ा दिया था और उसके भारत सरकार की और से भी बीसी स्याई से कितना खूस है आप जरूर हमारे कमेंट बॉक्स में बताए आपको क्या लगता कि या बी सी सी आई का सही फैसला था या गलत तो तो दोस्तों मैं बता दू कि बी सी सी आई के एक रिपोर्ट ने सभी किर्केट प्रेमियों के लिए आसा की एक नई उम्मीद की किरन जगा द होता है क्रोना की रफ्तार धीमी पड़ती है तो वह आई प्यल 2021 कि खेला सकते हैं लेकिन इसके बीच जादी इस तरह से क्रोना का परकोप बढ़ता रहा तो बीसी सी आई ने जारी कर दिया आई कुझों ने कहा कि इस तरह से बढ़ते परकोप में आई प्यल करवाना हो जाए और सब लोग जल्द जल्द स्वस्त हो जाए थैंक्स लिए